नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ drep-c ear drop के बारे में इंफॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ। बहुत ही बढ़िया एक कान की ड्रॉप है, किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, साइड इफेक्ट वगैरह क्या है, हर चीज़ लेके मैं आज आप लोगों के साथ में डिटेल्स में इंफॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आधी अधूरी जानकारी बहुत हानिकारक हो सकता है। और जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, स्वागत है मेरा S D R T V channel में, मैं हूँ आपके दोस्त सुदीप। तो दोस्तों D W D pharmaceutical company द्वारा बनाया गया ये एक बहुत ही बढ़िया है कान की ड्रॉप है। और इसके अंदर जो दो मॉलिक्यूल है वो है आपका लीडोकेन जो कि होता है टू परसेंट डब्ल्यू बी में, एक होता है आपका क्लोट्रिमाजोल जो पर, जो कि होता है आपका वन परसेंट डब्ल्यू बी में होता है। तो दोस्तों ये जो दवाई है, ये दवाई मेनली यूज़ किया जाता है कान में होने वाला जो कि फंगल इन्फेक्शन होता है, जिस कारण से क्या होता है कान में खुजली ज़्यादा हो जाता है, लाल हो जाना, सूजन हो जाना, कान में दर्द होना, या फिर आपका कान से कभी कभार क्या होता है ये फंगल इन्फेक्शन थोड़ा ज़्यादा हो जाने से घाव जैसे हो जाना, फिर वहाँ से पानी आना। तो इस तरीके का जो प्रॉब्लम होता है, ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए मेनली लीडोकाइन और क्लोट्रिमाजोल टाइप का मेडिसिन को इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन दोस्तों इसका डोसेज कितना होगा, आपको कितना दिन इसे यूज़ करना चाहिए, ये टोटल डिपेंड करता है आपका जो कान में फंगल इन्फेक्शन है उसके ऊपर। कैलकुलेशन करके डॉक्टर आपको बता सकते हैं कि आपको ये दिन में दो टाइम लेना चाहिए, तीन टाइम लेना चाहिए, या फिर आपको एक हफ्ता तक लेना चाहिए। तो आपका जो ये नॉर्मल जो डोसेस होता है, अगर किसी व्यक्ति को अगर कान में नॉर्मल फंगल इन्फेक्शन हो चुका है और उन्हें ये दवाई लेना है तो नॉर्मली जो डोज होता है वन ड्रॉप करके अगर दिन में दो टाइम लेते हो तो आपको तीन से चार दिन के अंदर आपको रिजल्ट बहुत बढ़िया मिल जाता है। लेकिन किसी पेशेंट को अगर घाव टाइप का हो चुका है कान के अंदर, जहाँ से पानी भी आ रहा है, तो इस सिचुएशन में हो सकता है उसे एंटीबायोटिक का भी ज़रूरत पड़े। तो खुद से इसे इस्तेमाल मत कीजिए, डॉक्टर की सलाह अनुसार लीजिए तो आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिल जाता है। नॉर्मली दोस्तों इसका उतना कोई साइड इफेक्ट नहीं है। जो नॉर्मल साइड इफेक्ट होता है वो आपका कान दर्द होना, या फिर आपको थोड़ा चक्कर आना, या फिर नींद आना, इस तरीके का नॉर्मल प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन अगर ये तीन चार दिन तक कंटिन्यू चले तो फिर आप डॉक्टर से सलाह ज़रूर लेके जो बढ़िया होता है वो आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों आज का इन्फॉर्मेशन वीडियो आप लोग को अच्छा लगे। Thank you for watching D R T V. Next video में दोबारा मुलाकात होगी दोस्तों। Have a nice day.